श्री गनेशा या नमहा ये राशी फल चंदरा राशी पर आधारित है चंदर्मा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदर्मा की स्तिती ले कर आती है और इस वजे से चंदर्मा की पोजिशन हमारी रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावि इस दिन आप दूसरों की गलतियों को नजर अनदाज करें। आप इस समय में दूसरों की छोटी छोटी गलतियों पर नाराज हो सकते हैं। आपके अपनों से भी नाराजोने की संभावना रहेगी। दोस्तों, हर चीज़ को पॉजिटिव नजरिय से देखें। हर situation को शान्ती से संबालने की कोशिश करे आप अपनी family के साथ रहे, enjoy करे और अगर किसी चीछ से परेशानी होती है तो उसे पूरे तरीके से नजर अंदाज करने की कोशिश करे इस तरीके से आप दिन का पूरा अनंद उठा सकते है बिजनेस करने वालों के लिए दिन अच्छा रहेगा लेकिन कही निवेश ना करे और पैसों का लेंद दिन करना नुकसान दाइक हो सकता है अगर काम में मन ना लगे तो परेशान ना हो क्योंकि आप सब कुछ संबाल लोगे आप काफी मेहनत करने वाली विक्ती है आप जैसे मेहनती लोगों को समस्याओं से बाहर निकलने के मार्ग मिल ही जाते है इस समय में अगर आप नया पार्टनर ढून रहे है तो आपको मिल सकता है दिन लवलाइप के लिए अच्छा रहेगा लेकिन किसी को प्रपोस करने के लिए ये समय ठीक नहीं है तो थोड़ा रुक जाना ही बेहतर रहेगा अपने पार्टनर से दूर ले जाने वाले रास्तों से आज आपको दूर ही रहना चाहिए तातकालिक आकरशन से बचे अगर किसी बात से पार्टनर से अनबन या जगड़ा हुआ है तो बढ़ने की संभावन रहेगी तो शान्ती बनाए रखने की कोशिश करे अगर students की बात करें तो students को इस वक्त अपना ज्यादा से ज्यादा ध्यान अपनी पढ़ाई पर देना है आप ख्यालों में खो सकते है या फिर आपका मन भटक सकता है बाहरी दुनिया की तरफ ज्यादा किचाव रहेगा लेकिन आपको अपनी पढ़ाई पर ही पूरा फोकस रखना है क्योंकि आपके जीवन में पढ़ाई सबसे महत्व पुर्ण है पढ़ाई का यही सही समय है बाकी चीजों के मौके जीवन में बार बार आने ही वाले है अगर आपके स्वास्थ की बात करते हैं, सेहत की बात करते हैं, तो कमरदर्ध या पईरों में दर्ध की शिकायत रह सकती है, सरदी खासी होने की संभाव नहीं रहेगी, छोटी मोटी समस्याय रह सकती है, कोई चिंता करने वाली बात नहीं रहेगी योगा करे प्रानयाम करे अपने खान पान पर नियंतरन रखे और सुबह टहलने जाना ना भूले इस दिन आप केसर या चंदन का तिलक अपने माथे पर लगाते है तो आप शांत रहोगे आपके लिए लाबदायक रहेगा इस दिन हो सके तो मंदिर जरूर जाए भगवान से प्रार्थना करे और एक रुपे का सिक्का गुल्लक में जरूर डाले इस समय में आपके लिए हरे रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और आपके लिए इस दिन पाच अंक लकी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है, जिसकी वज़े से हमें भारे नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं, दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आती है, कही भी जूते चपल फ उत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगए पर कुछ इस तरह से रखे को देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखें साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हां जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते है लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा negative effect डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही न कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के छट को पूरी तरे से साप रखें, पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रखते हैं तो उस वज़े से मालक्षमी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्षमी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान र जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती ह आपको ये चीज़े कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नही बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है दोस्तों मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगव चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा, साथ ही दोस्तों कुछ तस्वीरे हैं, जैसे डूपते नाव की तस्वीर, या फिर जगडे की तस्वीर, या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है, जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है, कि ये तस्वीर भाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं, तरक्यि ला सकते हैं, मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद